हेलो अबरीबडी ताओ लेट्स कंटिन्यू दा इलॉस्ट्रेटिव प्रॉब्लम्स ऑफ आयोनेक एकुलिब्रिया मैंने मेरे पिछले लेक्चर में स्ट्रॉंग एसेड, स्ट्रॉंग बेस के बीच में नियूटलाइशन रियक्शन, उसका मिक्स्चर और उसका पी एच डिटर्मिनेशन आपको समझाया था मैं उसी आक्टिकल को कंटिन्यू करता हूँ आज मैं सबसे पहले यदि एक वीक एसिड हो और उसके साथ में स्ट्रॉंग बेस हो वीक एसिड और स्ट्रॉंग बेस का मिक्स्चर यदि हम करते हैं तो उस सिचुएशन को हम कैसे देखेंगे, कैसे सोचेंगे और कैसे अनिलाइज करेंगे यहाँ बात समझाता हूँ और इससे समझाने के लिए once again एक illustrative numerical problem लूँगा वीक एसिड के लिए मैं throughout acetic acid का इस्तिमाल करा हूँ, क्यों न इस बार भी acetic acid ही इस्तिमाल करता हूँ K A of acetic acid, जब हम acetic acid इस्तिमाल करेंगे तो acetic acid के dissociation constant की value this is a mandatory data, K A of acetic acid is 1.8 into 10 to power minus 5 और क्यों न इसका P K A भी देता हूँ में दार 4.74, generally this data is always provided with the problem, examination में जब भी problem आता है तो जो भी acid involved है, उसमें उसका K A value दिया हुआ होता है, और यदि कहीं पर K A value नहीं दिया हुआ होता है तो वहाँ पर कुछ न कुछ information, कुछ न कुछ दूसरा data जरूर दिया हुआ होगा, जिससे आप K A value या P K A value Determine कर सकती हूँ, that depends on problem, problem की condition को देखोगे, आफिर solve करोगे, देखिए, अब मैं देता हूँ, if we have 50 ml of 0.1 molar acetic acid, mix with 50 ml of 0.3 molar NaOH, what would be pH value of the resulting solution, यहाँ मेरा पहला part, once again, एक ही problem में तीन पाट दूँगा, मैं, पहली यहाँ situation है, दूसरी situation, if we have 50 ml of 0.2 molar acetic acid plus 50 ml of 0.2 molar NaOH, यदि हम इस तरीके से acetic acid और NaOH को add करते हैं, क्यों ना इधर मैं 0.2 के बजाए, दोनों को 0.3 रख देता हूँ, एक उनिफर्मिटी, NaOH का concentration uniform रहेगा, ध्यान रहे, यह जो मैं problems इस समय आपको दे रहा हूँ, आई में frame infinite number of problems, मैं हलके हलके से numerics और digits को बदल कर, अंगिनत problem बना सकता हूँ, हम कहते हैं, concept of fundamental समझ लिया जाए, तो किसी भी तरह की situation हो, उस situation को देख कर, हमें basic operation आना चाहिए, कि इदर क्या करा जाए, and lastly, if we have 50 ml of 0.7 molar acetic acid mixed with 50 ml of 0.3 molar NaOH, what would be pH of this solution, this is the condition, हमें इस problem को बड़े ध्यान से देखना है, समझना है, और solve करना सीखना है, एक strong acid को मिलाया गया है, एक weak acid को मिलाया गया है, strong base में, weak acid है, acetic acid, और strong base है NaOH, और खाल बार, इस बार मैंने volume तो सभी के हमेशा fix 50 ml लिया, NaOH का concentration भी fix का दिया, 0.3 molar, मतलब NaOH हमेशा fix amount में लिया दा रहा, acetic acid का पहले case में मैंने 0.1 molar solution लिया, दूसरे case में मैंने 0.3 molar solution लिया, और तीसरे case में मैंने 0.7 molar solution लिया, इस तरीके से तीन अलग-अलग solution बना है, और इन तीनों solution का मैंने pH value पूछी है, अब इस problem को कैसे सोचा जाए, सबसे पहली बात, जब भी दो reagent को मिलाते हैं, तो सबसे पहले यह सोचना है कि कहीं इन में कोई reaction तो नहीं है, यदि reaction है तो सबसे पहले उस reaction कोई सोचा जाए, लिखा जाए, acetic acid और NOH को मिलाया गया है, कहीं इन में कोई reaction तो नहीं है, हाँ जी इन में reaction है, acid और base आपस में react करते हैं neutralization reaction देते हैं salt और water देते हैं और यह neutralization reaction परिहार होती है unavoidable होती है it's always a spontaneous reaction it always goes in forward direction इसको कोई रोक नहीं सकता acid और base जब भी संपर्क में आएंगे आपस में react करेंगे उन में से कोई एक तो खतम होना ही होगा दोनों को exist नहीं कर सकते तो सबसे पहले इन दोनों के बीच में होने वाली reaction लिखे है neutralization reaction में लिख रहा हूँ acetic acid combined with NaOH acetic acid combined with NaOH to give you salt, sodium acetate and water acetic acid would combine with NaOH to give you sodium, acetate, salt and water मैं कहता हूँ इन तीनों ही situation में यह reaction होनी ही है अब पढ़े ध्यान से समझना कि कैसे इस situation को deal करेंगे कई बार ऐसा लगता है जैसे हमने पिछला problem करा NaOH का और HCL का ऐसा लगता है कि एकदम से बिल्कुल वाचे करते जाएंगे पर ऐसा नहीं है आप देखिए case 1 मैं तीनों case को तीन अलग-अलग colors में दिखाऊंगा situation 1 case 1 हम case 1 में पहले यह देखेंगे acetic acid के कितने mol लिएगा है NaOH के कितने mol लिएगा है पहले की ही तरह मिली मोल निकालेंगे molarity into volumin ml molarity into volumin ml करने पर acetic acid के हमें 5 mili mol दिख रहे हैं और NaOH के हमें molarity into volumin ml दब करते हैं 0.3 into 50 15 mili mol इसके हमें दिख रहे हैं और sodium acetate के initially कोई mili mol नहीं है, water के भी initially कोई mili mol नहीं है this is the initial condition original condition जो अमने लिए है अब as we know यह reaction पूरी तरह से complete होना है forward reaction में जाना है acetic acid जो की कम मात्रा में है this is a limiting reagent यहाँ पूरी तरह से consume होगा और यहाँ पूरी तरह से consume होके finish हो जाएगा इसके 0 millimol बचे रह जाएंगे और खास बात 5 millimol of acetic acid would combine with 5 millimol of NaOH it would consume 5 millimol of NaOH तो 15 millimol में से 5 millimol consume होगे बचे कितने है 10 millimol जो बचे रह जाते है वो आमें लिखना चाहिए 10 millimol NaOH के बचे रह गए और 5 millimol sodium acetate के बन गए water लिखने की कोई आवर शकता ले this is the situation this is the condition अब इससे सोचने के बाद अब हम सोचेंगे की कैसे pH या पोच सोचा जाए कैसे लेखा जाए हम क्याते हैं अब reaction के बाद अब जो situation बनी हुए दिखाई दे रही है उसको देखें आप आए ना वहाँ स्ट्रोंग बेस पूरी तरह से डॉमिनेट करेगा बाकी सभी की प्रेजन्स को बिल्कुल करके रख देगा वह बाकी कहीं से भी कोई अच्परटी कोई वच निकेट नहीं आना है जो भी कुछ आना है वो जो भी कुछ हाइड्रोकसल या एच्परटी वाना है वो एनिवेज की वज़े से ही आना है क्योंकि यहां एक स्ट्रॉंग बेस है स्ट्रॉंग ऐसे डिया स्ट्रॉंग बेस कहीं दिखने लगे फिर आप बाकी सबको बूल जाईए अब वहाँ पर सूरियम एसिटेट है जरूर मगर सूरियम एसिटेट से कोई फरक नहीं पड़ता सूरियम ऐसे टेक्वा कोई रोल प्ले नहीं करेगा अब हम कहेंगे कि NaOH की वज़ा से जो हमको pH या POS दिखेगा हम सबसे पहले NaOH का concentration लिखने की कोशिश करेंगे मैं इस साइड लिखता हूँ इससे सौल करने के लिए NaOH जो वहाँ पर दिखा है इसका concentration once again यह मिली मोल से लिखे मिली मोल से पर मतलब नहीं हमें concentration लिखना है concentration के लिए molarity चाहिए 10 मिली मोल हमारे पास में NaOH के हैं और total volume in ml कितना है दिस हंडेड अमल दोनों reagent को मिला के 100 ml बन गया है number of millimol upon volume in ml दिस पॉइंट वन मोलर this is the molarity of NaOH और जो NaOH की molarity है वही hydroxyl ion की molarity कहलाएगी यहाँ hydroxyl ion की molarity है और hydroxyl ion की point one molarity है तो POH value इस case में होती है POH value which is negative log of hydroxyl ion concentration यहाँ 1 दिखेगी तो pH value 13 दिखेगी इस solution का pH 13 होगा strong base NaOH बचा हुआ है इसलिए pH 13 है solve करने का तरीका बड़ा साथ है नहीं यहाँ तक कोई दिक्कत कोई सबस्चा नहीं दिखी अब हम इसी problem का second part करते हैं second part में acetic acid और NaOH मिलाया जा रहा है NaOH के number of millimoles तोत नहीं है acetic acid के number of millimoles देखिए acetic acid के number of millimoles जो मुझे दिख रहा है 15 millimoles और NaOH के भी 15 millimoles sodium acetate के कोई millimoles नहीं है this is the initial condition in the second problem और देखिए इस बार acetic acid और NaOH they are used up in equivalent amount they are in equal molar ratio यह उसी ratio में है जिस ratio में react करते हैं जितने mol acetic acid के उतने ही mols NaOH के दोनों एक दूसरे को पूरी तरह से consume कर लेके पूरी तरह से react हो जाएंगे और वहाँ acetic acid के भी 0 mols बचेंगे NaOH के भी 0 mols बचेंगे और वहाँ पर 15 millimoles water के और sodium acetate के बन जाएंगे water के millimoles लिखने की कोई आवशकता नहीं sodium acetate के हमने 15 millimoles लिख दिये है अब हमें सोचना है कि इस solution का pH क्या कहें कैसे निकाले acid खतम, base खतम पूरी तरह से salt बन गया तो क्या pH 7 कह दे एकदम से impulsively आप एकदम से कह दोगे pH 7 और वही पर गलती कर गए now here lies the difference from the previous situation NaOH और HCl जब पूरी तरह से कंजीम हो जाते हो NaCl बन जाता है तब pH 7 है क्योंकि वहाँ strong acid strong base था हो पूरी तरह से react कर गया है ना कोई strong acid बचा ना strong base बचा पूरी तरह से एक salt बना strong acid और base वाला वहाँ pH 7 था बिल्कुल सही अगर क्या इस जगह पर pH equal to 7 कहेंगे acid पूरी तरह से समाप्त हो चुका है base पूरी तरह से समाप्त हो चुका है पूरी तरह से salt बन चुका है मगर फिर भी इधर pH 7 नहीं होगा Now here we'll apply the concept of salt hydrolysis जड़ा सोचिए यह कैसी situation बन गई It's same as if आपने pure water में pure salt डाला हुआ है यह situation तो बिल्कुल ऐसी हो गई जैसे कि आपने पानी के अंदर pure salt डाल दी और कैसा salt The salt which is derived from weak acid and strong base This is a salt of weak acid and strong base चुकि यह salt weak acid strong base से बना है इसलिए मैं पहले से ही बता दूँ कि यहाँ basic salt है इसका pH 7 नहीं होएगा बलकि 7 से हलका सा उपर होएगा alkaline solution बनाएगा basic solution बनाएगा यह करवा लगेगा और इसका pH निकालने के लिए we need to apply the concept of salt hydrolysis अब इसका pH determined मैं इजहर करता हूँ salt hydrolysis का concept recall करते हैं salt hydrolysis के concept के लिए salt of weak acid and strong base के लिए सबसे पहले में immediately वह हो pH expression मैंने जो लिखा हुआ था उसको एकदम से मेरे दिमाग में रिकाल होना चीए weak acid and strong base के लिए हमने pH expression लिखा था in that pH expression is half of pkw- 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 loxxi हमने यह expression वहाँ पर लिख रखा है और जैसा मैंने कहा था कि जब भी situation आती है immediately expression याद आना चाहिए hydroxyl ion concentration वहाँ पर जो लिखा था under root of KW upon K A into C this is hydroxyl ion concentration this is equal to under root of K H into C इस तरीके से हमने वहाँ पर expression लिखा था hydrolysis constant K H हमने KW by K A लिखा था तरह देखिये और hydroxyl ion concentration under root K H C KW by K into C और इदर से POS लिखा था half of PKW minus PK minus log C PKW हमें पता है 14 PK हमें दे रखा है 4.74 हमें log C determine करना है what is this log C? C is the concentration of salt concentration of salt हम लिख जेते हैं concentration of salt में लिख रहा हम 15 millimol upon 100 ml it's 0.15 हम इसका POH data mine कर देते हैं इस जगा पर मैं POH expression लिख जेता हूं POH equal to half of 14 minus 4.74 P क लिख जेता हूं P के एक जगा 4.74 minus log of 0.15 1.5 तो आप इसे calculate कर सकते हैं मैं immediately log of 0.15 आपको बतायता हूं मैं क्यों इसे calculate इसे करके रिखाता हूं और फिर I can write this like this log of 3 into 5 into 10 to the power minus 2 and this may be written as log 3 is 0.48, log 5 is 0.7 and log of 10 to the power minus 2 is minus 2.5. This is the log of 0.15 आपको इसे कैसे दे substitute कर सकता हूं मैं ऐसे लिखता हूं half divide करते जलता हूं 7 minus 2.37 minus this complete value 0.48 minus 0.48 0.48 को भी डिवाइट करना होगा, हाँ से 0.24, 0.24, minus 0.35, plus 1. इमेडियतली इसको कालकुट कर लेते हैं, and you will get 7 minus 2.37 minus, sorry, 7 minus 2.37 minus 0.24 minus 0.35 plus 1. 1 is equal to this 5.04, POH is 5.04, this is the POH value, and if POH is 5.04, in that case, pH would be 14 minus 5, 14 minus 5, that is something 9, or 8.96, this would be the pH of this solution. आप बड़े जान से देखिए, इस case में, we applied the concept of salt hydrolysis. किस तरीके से concept बदला है, इस बात को समझें, पूरा acid पूरा base रेक करा, पूरा acid पूरा base कजिम हो गया, और वहाँ पर salt बचा, फिर हमने उस salt के nature को सोचा, कि यह salt को strong acid, strong base वाला नहीं है, यह salt है, weak acid strong base वाला, तो एक basic salt हुआ, basic salt हुआ, इसका मतलब, इस basic solution बनाएगा, यह करवा होगा, इसका pH 7 से ज़्यादा होगा, कि यह objective के रूप में आता, और मुझको 4 options दिये हुए होते, अलग-अलग range में, तो मैं कई बार बिना calculate करें, उस option को mark कर देता, जो 7 से उपर है, हलका से उपर है, बहुत ज़्यादा उपर, 10, 11, 12 के range में जाके mark नहीं करूँगा, 8, 9, 7, 8, 9 के बीच में जो value दिख रही है, मैं उसको mark करूँआ, 11, 12, 13 pH नहीं हो सकता, क्योंकि 11, 12, 13 pH होना मतलब strong basic होना, और यह कोई strong basic भी नहीं है, एक mildly, weekly basic solution बनाएगा, और यदि मुद्स, options बहुत close दिये हुए होते, 2 या 3 options बिलकुल इसी तरह से दिये होते, 7, 8 और 9 के range में, in that case मुद्सको precise calculations यहां करना परता, बिलकुल precise यहां equations लगानी परती, मुझे यहां सारी चीज़ रटी भी होनी चाहिए, POH के लिए यह expression, hydroxyl के लिए expression, although मुद्सको दर लगानी के आशित्ता नहीं पड़ी, पर जैसे ही problem आता है, जैसे situation आती है, मिरे दिभाग में एकदम से सारे formula तेहर जाते, और फिर मैं apply करने लगता हूँ, बेसिक लॉग के applications, operations, वो अनिवार है, जब मुझे log of 0.15 calculate करने के लिए आया, तो ऐसा नहीं है कि examination में exactly log 0.15 दिया हुआ होगा, वह आप पर log 3 और log 5 की value दिये हुई है, और log 3 और log 5 की value से आपको log 0.15 की value सोच लेनी है, और वो मैंने सोचने का तरीका पता है, कि log 0.15 को मैं ऐसे लिख दूँगा, 3 into 5 into 10 to power minus 2, यह हो गया, log 3 plus log 5 plus log of 10 to power minus 2, log 3 की जो value दियुए है, वहां मैंने substitute कर दी, log 5 की value substitute कर दी, और log of 10 to power minus 2 की value मुझे को पता है, और इस तरह से log 0.15 मैंने इदा substitute कर दिया, और इदा इसको मैंने calculate कर दिया, there may be number of ways to calculate the expression, पढ़े ध्यान से इसे देखिए, अब मैं इसी problem का तीसरा part समझाता हूँ, कि तीसरी situation को मैं कैसे deal करेंगे, देखिए, तीसरी situation मैं पहले condition लिखता हूँ, initial condition और reaction के बाद के condition बनेगी, वहाँ पहले लिखता हूँ, acetic acid के कितने millimol हैं इस बार देखिए, molarity into volume in ml, 0.7 into 50, 35 millimol, acetic acid के हैं, NaOHK, 15 to 0.3, 15 millimol हमारे पास में, NaOHK, और initially sodium acetate के कोई millimol नहीं, water से कोई मतलब नहीं, this is the initial condition, यहाँ initial condition है, अब reaction होईगी acetic acid में, और reaction होईगी NaOH में, acetic acid में और NaOH में neutralization reaction होनी है, और इन मेंसे एक पूरी तरा से कोई कजिम होगा, कतम होगा, इस बार limiting reagent NaOH है, पहली situation में limiting reagent acetic acid था, दूसरे case में दोनों ही limiting थे, दोनों ही कजिम होगा, तीसरे case में NaOH कम है, NaOH limiting reagent, पूरी तरह से use होजाएगा, पूरी तरह से consume होजाएगा, और वहाँ NaOH के कोई millimol बाकी नहीं रह जाएगे, खतम होजाएगे, 15 millimol NaOH, 15 millimol acetic acid के साथ में react करके, वहाँ पर acetic acid के जो बचे रह जाएगे, 20 millimol, और 15 millimol वहाँ पर sodium acetate के बन जाएगे, this would be the final situation, reaction के बाद, reaction के बाद अब यहाँ जो situation बनी है, इससे हमें सोचना है, कि pH कैसे determine करें, इस बाद, weak acid बची हुई है, क्या हम dissociation of weak acid का concept लगा दे, क्या हम dissociation of weak acid के लिए, जो हमने ost wide dilution law, जो सबसे पहले सीखा था, क्या वो लगा दे सीज़ा सीज़ा, कभी नहीं, यहीं पर गल्ती हो जाती है, ध्यान रहे, ost wide dilution law, जरा, pages turn कीजिए, notes देखिए, ost wide dilution law हमने कब बताया है, ost wide dilution law सिर्फ तब लगाया जाता है, जब कोई weak acid या कोई acid, pure water में हो, water के अंदर सिर्फ वह acid पड़ी हुई हो, तो आप ost wide dissociation या dilution law लगाती हो, मगर क्या इधर, पानी के अंदर सिर्फ acetic acid है, नहीं, इधर कोई और भी मौझूद है, strong acid या strong base हो, तो आप बाकी सब की मौझूद की भूल जाओ, कोई सबस्या नहीं, क्योंकि strong acid, strong base हर देगा, डॉमिनेट कर जाते हैं, मगर इधर weak acid है, यदि कहीं पर weak acid देख रहा है, तो आपको दूसरा electrolyte उसकी presence को भी देखना होएगा, उसके effect को भी देखना होएगा, आप ज़रा देखिए, इस बार acetic acid के साथ में कौन मौझूद है, sodium acetate salt हो उसके 15 mmol, तिरह रिकॉल करो, यह situation क्या है, इस अ मिक्शर आफ वीक acid, and a strong basic sort of weak acid, रिकॉल करो, इस इन फैक्ट अ बफर solution, इस जगह पर बफर solution का concept लगेगा, Henderson's equations लगेगी, इस जगह पर pH determine करने के लिए, आपको, जो मैंने लास्ट अर्टिकल बफर solution समझाया है, Henderson's equation समझाया है, वो अपलाए करना पड़ेगा, इस जगह पर जनरल ही पाया है, गल्ती हो जाती है, कि सभी लोग एकदम तेजी से, weak acid को देखकर, acid का dissociation का concept लगाने लगते हैं, और उस तो रड, dissociation law, basic salt of weak acid, अब जिस अब बफर solution, अब मैं तीसरे case के लिए यदर solve करूँगा, इस इस अबफर solution, और इसमें Henderson equation apply करूँगा, और वह Henderson equation करती है, pH equal to pKa minus log of salt upon acid, volume से कोई मतलम नहीं, salt upon acid, 15 by 20, 3 by 4, pH is equal to pKa that is 4.74 minus log of 15 by 20, 3 by 4, 4.74 minus log of 3 by 4, log 3a 0.48 or log 4a, 2 times log 2 that is 0.6, तो मैं इसरे solve कर देता हूँ, इसरे कर देता हूँ, इसरे कर देता हूँ, pH is equal to 4.74 minus 0.48 plus 0.60, this becomes 0.12 4.74 plus 0.12 4.86, 4.86 this is the pH value of this solution, बड़े ध्यान से देखिये, इस केस में situation बदली और situation के बदलने से अब यहाँ एक buffer solution बन गया, पिछले problem को जरूर देखो, पिछले problem में ना तो कोई salt hydrolis का concept लगा, ना कोई buffer solution का concept लगा, क्योंकि वहाँ पर strong acid है strong base था, वो situation बिलकुल fact थी, अगर इस बार जब weak acid हो गई, उसके साथ में strong base मिला जा रहा है, तो जब देखिये किस तरह से concept बदला, एक case में dissociation of strong base का concept, दूसरे case में salt hydrolis का concept, और तीसरे case में buffer solution का concept, और फिर देखिये किस तरह से हमने तीनों case में pH value लिखी है, this is a very good illustrative problem to explain you all those concepts that we had explained till now, इसके बार मैं अगला एक और सवाल करूँगा, इससे बिलकुल reward कर दूँगा, weak base और strong acid को लेकर इसी समय एक problem कराता हूँ, पहले इसे note down कर लीजिए, कर दोस्टाब